तो हेलो दोस्तो! कैसे हैं आप? आसा करता हूँ कि आप सब अच्छी होंगे सब पहले दोस्तो आप मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो आप मेरे चैनल को सक्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिये, और कॉमेंट्स करना मत बुलिए तो चले दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं आज दोस्तों मैं अंबस्ण करने वाला हूँ एक अजन्ता एंडॉक वाटाज वाल प्लॉक का जिसको मैंने एमेजॉन से पर्चेस किया है और जो मुझे आज के डेट में मिला जैसा कि दोस्तों आप इस पैक को देख पा रहे हैं इसमें वो मेरा वाल प्लॉक है तो ये देख लीजिए ये पैक कुछ इस परकार हमको देखने को मिल जाता है पैक बहुत ही खुशूरत और बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है मोटा सा पैक है ये देखिए ये देखे दोस्तों पैकेजिंग के मामले में तो बहुत ही बढ़िया है अच्छे से मुझे मिला जॉन को मैं थैंक्स कहूँगा पैकेजिंग के मामले में बहुत अच्छी तरह से पैक करके मुझे दिया है और इसको मैंने COD किया था दोस्तों कैसोन डिलेवरी और ये मुझे पढ़ा वाल क्लॉक दिवाल घडी 440 रुपे में विदाव डिलेवरी चार्ज तो कुछ इस प्रकार ये जो पैक हमको देखने को मिल जाता है ये देख लिजे और इसको मैं अभी पैक को कट करूँगा और इसका फूल डिटल में आपको बतलाओंगा इस अजन्ता एन्लोक कोटाज वाल घडी का इसकी क्वालिटी कैसी है फूल डिटल में इस वीडियो में आपको बतलाओंगा तो चलिए इस पैक को कट कर लेते हैं और देखते हैं इस जिवाल घडी की क्वालिटी कैसी है तो चल तो यह देखिए दोस्तों आपके सामने मैंने इसे पैक को अभी कट कर दिया है यह देखिए दोस्तों पैक कट हो चुका है और यह देखिए हमारा जो है दिवाल घड़ी इस पैक के अंदर सील है यह देखिए इसमें बहुत अच्छा लगता है इसको ऐसे फोलना और देख लेते हैं और कुछ तो नहीं हो एक स्लीव है इसमें यह देखिए एमजॉन की तरफ से एक स्लीव इसमें दिया हुआ है कैसमेमो इसको रख देते हैं और और अपना में जो है दिवाल घड़ी का पैक यहां से सील जो है इसको भी ओफिन कर लेते हैं तो चलिए तो दोस्तों एक बात में अब से कहना चाहता हूं तो दोस्तों किसी घड़ी की टिक्टी का सूर इतनी पेज होती है जिसमें लोगों को परस्वानी होने लगती है सीर इसकी ध्वानी काफी कम है जो उप्यो करताओं के लिए प्रसानी पैदा नहीं करती देखें दोस्तों यहां से भी इसको यह भी सील किया हुआ है यह देखिए पार्ग रखते इसको और यह रहा दोस्तों वह हमारा अजन्ता एंडलोग क्लोग का असली पैक यह देखिए दे वर्ल लार्गेस्ट क्लोग मेनिफेक्टर कुछ इस प्रकार यह पैक हमको देखने को मिल यता है सेम यह देखिए तो चलिए यहां से भी सील को हम कट कर लेते हैं और जो है कि यह देखिए दोस्तों इसका फर्स्ट लूप आपके सामने क्या कुसूरत बहुत ही बैतरी जो मैंने देखा था से महीं चीज मुझे मिला है इस पैक को भी मैं यहां से निकाल लेता हूं यह देखिए दोस्तों यह देखिए तो यह देखिए दोस्तों इसके पैक से निकालने के बाद कुछ इस प्रकार जो है यह दिवाल घड़ी हमको देखने को मिल जाता है बहुत ही सूरत जो मैंने देखा था से महीं चीज और यहां पर मुझे एक यह देखिए एक और पर आजनता साटिफिकेट और वरांटी कार्ड मिल जाता है इसको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं और वरांटी कंडिशन यह पर दिया हुआ है तो यह एक साटिफिकेट है वरांटी का इसको साट में रखते हैं और अपना में जो है घड़ी पर फोकस करता है यह देखिए वो घड़ी यह देखिए दोस्तों बहुत ही कुछ सूरत तो चलिए अब इसके जेनरल की सीचर्स की बात करते हैं दोस्तों इसका जो जेनरिक नेम है व लॉग पैक जो है वन यूनिट है जैसा कि अब देख पा रहे हैं एक ही पीज सिता मुझे मिला और पावर सोर्स की बात करूँ इसमें जो है डबल एस्टाइज का बैटरी मिलता है और बैटरी जो है वन डबल एबैटरी लगा है मैं आपको दिखा दू यह देखिए दोस् इसका डाइल कर जो है इसका वाइट है नंबर आफ बैटरी जवन है जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं यह देखिए और साइज जो है इसका 32 सेंटिमीटर इंटू 32 सेंटिमीटर इसका साइज है फ्रेम मेटेरियल की बात करूँ इसका बोडी का तो ग्लास से सामने वाल यह ग्लास से और क्लॉक टाइब की बात करूँ तो एनलॉग है और दोस्तो यह अजन्ता एनलॉग वाल क्लॉग दो कलर में आता है जो आप देख पा रहे हैं इसका कलर वाइट है और एक बेज कलर जो है गहरे पीले रंग में आता है मुझे वाइट कलर कुछ ज्यादा ही पसंद आया और इस अजन्ता एनलॉग भड़ी पर हमें दस दिनों का रिटर्न टाइम भी मिल जाता है अगर आपको कुछ खराबी मिलती है कुछ ऐसा डिफाल्ट मिलता है तो आप इसे दस दिनों के अंदर में इसे आप रिटर्न कर सकते हैं और तो और इस वाल क्लोग पर इसे आप गूगल पर सर्च करके देख भी सकते हैं और दोस्तों सवधानी निर्देश की बात करें तो आप इस घड़ी को गीले कपड़े से पोच कर साप कर सकते हैं अगर गंदा हो जाता है तो अब दोस्तों इसके फ्रेम मेटेरियर्स की बात करूँ तो इसका दिवार घ घड़ी का डायल आयातीत उच गणवता वाले एक्रेलिक का बना है जबकि हेंड आयातीत धात्वों के हैं जिसमें चमकीली फिनिस दी गई है जिसे आप बहुत यह असानी से देख सकते हैं अब इस घड़ी के कॉंट्री ओफ अर्जन की बात करूं दोस्तों तो यह हमारे देश कहीं बना हुआ है यह इंडिया कहीं बना हुआ है तो इससे बेटार अब क्या चाहिए जो अपने देश का बना हो और पीछे का लूक आप जो देख पा रहे हैं यह जो है बलेक कलर का वौड़ी बेक कभर इसमें दिया हुआ है इसके मिंटरेटियर बहुत अप्षई है और यहां पर जो है आप जो होल किया हुआ है आप इसको अच्छी तरह से कहीं लगा सकते हैं यह देखिए और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपर बैटरी दिगई है डवल ए सैज की बैटरी और single बैटरी ही है जो अच्छी बात है इस घड़ी के लिए और यहाँ पर इसका setting दिया गया है setting mood अभी इसका time जो है हम set करेंगे तो चलिए इसको हम set कर लेते हैं तो बड़ी बात है दोस्तों इसका जो नंबर दिया हुआ है ये देखिए वाल पर किसने भी दूर पर रहेगा वो अच्छी तरह से साफ साफ दीखेगा ये देखिए तो चलिए इसका हम सेट कर लेते हैं पहले टाइम और इसके बाद जो है हम इसे लगाते हैं अपने दिवाल पर दोस्तो यहाँ पर मैंने इसका टाइम जो है सेट कर दिया है और दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें थोड़ा सा भी टिक टिक की अवाज सुनाई नहीं दे रही है बिल्कूल भी सुनाई नहीं दे रही है ये देखिएगा इससे क्या होता है कि कोई-कोई खड़ी में इ आसान है ये देखिए बड़ा बड़ा नंबर है बोटा बोटा नंबर दिया हुआ है और इसका लुक देखने में दोस्तो बहुत स्टाइलीस है ये देखिए ये देखिए दोस्तो लुक बहुत स्टाइलीस है और हलका वजन का है सटीकता है इसमें इस घड़ी की और टिकाउपन है और तो और पैसा वसूल है दोस्तो चीप इन बेस्ट है तो अब क्या चाहिए एक ब्रांडेड प्रोडक्ट के लिए तो ये रहा दोस्तो आजनता एनलोग क्वाटाज वाल क्लोग दिवाल गड़ी की फूल डिटेल्स और दोस्तो आप मुझे कमेंट्स करके बताईएगा कि आपको इस वाल क्लोग की कौन सी बाते सबसे ज्यादा अच्छी लगी आप अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और दोस्तो आप भी चाहते हैं इस अजनता एनलोग क्वाटाज वाल क्लोग को लेना तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूगा जहां से आप इसे परचेस कर सकते ह हैं और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दोस्तो ओके बाई थैंक यू जै हिंद झाल